हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपने edistrict.delhigovernment.nic.in की वेबसाइट पे पहले रजिस्टर किया हुआ है और आप अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड भूल चुके हैं, और जब आप न्यू यूज़र पे जाते हैं तो आप न्यू यूज़र पे जाने के बाद आप जब आप इसमें अपना कोई डॉक्यूमेंट देते हैं सिटीजन फॉर्म के लिए, तो यहाँ पे मैं अपना आधार कार्ड देता हूँ। आधार कार्ड देने के बाद जैसे ही आप अपना डॉक्यूमेंट नंबर डालते हैं और कैप्चा फिल करते हैं और कैप्चा फिल करने के बाद कंटिन्यू करते हैं, तो आपको एक नोटिफिकेशन आता है कि आपका आधार पहले से ही रजिस्टर्ड है, बट आपको अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड नहीं पता है। तो आप कैसे फॉरगेट करेंगे अपना यूज़र आईडी पासवर्ड, तो मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके लिए आपको सिंपल लॉगिन के ऑप्शन पे जाना है। लॉगिन के ऑप्शन पे जाने के बाद आपको सिंपल क्लिक करना है फॉरगेट पासवर्ड के ऑप्शन पे। जैसे ही आप फॉरगेट पासवर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, आपको यहाँ पे अपनी कुछ डिटेल फिल करनी होगी अपने यूज़र आईडी और पासवर्ड के लिए। तो इसमें सबसे पहले आपसे पूछा कि आपके पास कोई सर्टिफिकेट बनाया हुआ है अपनी डिस्ट्रिक्ट से, तो उसका आगे यस कीजिए, नहीं तो नो कर दीजिए। मैं यहाँ पे नो कर देता हूँ। नो करने के बाद आपको अपना सेलेक्ट डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना होगा, यानी आपको डॉक्यूमेंट क्या देना चाहते हैं आप अपने पासवर्ड फॉरगेट के लिए। तो मैं यहाँ पे आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आधार कार्ड का नंबर देना है, फिर आपको नेम देना है जो आपके डॉक्यूमेंट पे है, एज it is आपको यहाँ डाल देना है। इसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, फिर आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन आते हैं OTP के लिए, एक आपका मोबाइल नंबर, एक आपका ईमेल आईडी। तो आप किसी पे भी OTP ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल कर लेता हूँ। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद आपको सिंपल कैप्चा फिल करना है। राइट कैप्चा आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। फिल करने के बाद आपको गेट यूजर एंड पासवर्ड पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप get user ID and password पे क्लिक करेंगे, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो आपने भी मोबाइल नंबर दिया है उस पर एक मैसेज आएगा जिसमें आपका यूजर आईडी एंड पासवर्ड होगा। उसको आपको edistrictdelhi.nic.gov.in की वेबसाइट पे जाके वहाँ पे लॉगिन के ऑप्शन पे जाने के बाद आपको यूजर आईडी एंड पासवर्ड देना होगा और फिर कैप्चा फिल करके लॉगिन कर लेना होगा। जैसे आप कैप्चा दे के लॉगिन करेंगे, आपसे ये आपका ओल्ड पासवर्ड पूछेगा जो कि अभी आपको मैसेज पे आया, फिर आपको न्यू पासवर्ड देना है अपना, फिर कंफर्म न्यू पासवर्ड करना है। इसके बाद कंटिन्यू कर लेना है। जैसे कंटिन्यू करेंगे आपका पासवर्ड रीसेट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं और दोबारा से अपनी वेबसाइट के अंदर लॉगिन कर सकते हैं।